हेलो गाइज, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल NSY LEARNING में। सो गाइज, आज से हम स्टार्ट करने वाले advance english structure सीरीज। ये हमारे 15 डेज की क्लासेज होंगी जिनमें हम ऐसे मोस्टली जो स्ट्रक्चर होते हैं वो यूज करना सीखेंगे जो हम अपने डेली कन्वर्सेशन में यूज करते हैं। ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इन 15 दिनों में हम ऐसे advance structure की हेल्प से अपनी स्पीकिंग को इम्प्रूव करेंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे आपने इंग्लिश बोलना सीख लिया। ये आपको खुद से ही महसूस हो जाएगा जब आप एक दो क्लासेस सीखेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ 15 दिन तक, डेफिनेटली आपको इंग्लिश बोलना आ जाएगा। देखो, english grammar से हम इंग्लिश बोल सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे sentences होते हैं जिन्हें हमें बनाने के लिए, बोलने के लिए advance english structure की जरूरत होती है। तो बस ऐसे ही सीखते रहना है मेरे साथ advance english structure. तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देर करते हुए। आज हमारी advance english structure क्लास क्या है, फर्स्ट है। ओके, हम 8 टू 10 जो स्ट्रक्चर होंगे वो कवर करेंगे एक क्लास में। ज्यादा से ज्यादा हम practice पे ध्यान देंगे क्योंकि मैं अपनी हर एक वीडियो में आपको बोलती हूँ कि practice ज्यादा जरूरी है करना, क्योंकि जितना ज्यादा हम practice करेंगे उतना ही जल्दी हमें बोलना आएगा। ओके, तो पहला आज का स्ट्रक्चर है हमारा, जब हमें बोलना होता है और थोड़ी देर, और थोड़ी देर। आप सभी बोलते हैं कि मुझे और थोड़ी देर पढ़ना है, मम्मी मुझे और थोड़ी देर खेलने दो, मुझे थोड़ी देर पढ़ने दो, मुझे थोड़ी देर सोने दो। इस टाइप के काफी सारे sentences होते हैं जो हम डेली अपनी कन्वर्सेशन में यूज करते हैं। तो ऐसे sentences बोलने के लिए हम यूज करते हैं आ लिटिल लॉन्गर, थोड़ी देर और। जैसे मैंने एग्जांपल लिया, तुम थोड़ी देर और इंतजार कर सकते थे, यानी कि मैं वहां टाइम से नहीं आई तो आप थोड़ी देर वहां इंतजार कर सकते थे, तो तुम थोड़ी देर और। तो ऐसे sentences बनाने के लिए हम पहले बनाएंगे सेंटेंस। कोई भी हमारा सेंटेंस हो सकता है, चाहे वो टेंस का हो चाहे वो मॉडल वर्ब का हो। देन हम यूज करेंगे a little longer, little longer. Okay, देखो अगर आपको grammar की थोड़ी बहुत नॉलेज तो इसमें चाहिए, क्योंकि विदाउट grammar की नॉलेज के आप advance structure क्लास कवर नहीं कर पाएंगे, आपको प्रॉब्लम आएगी। जिसको भी english grammar की थोड़ी बहुत नॉलेज है उनके लिए यह advance english structure की क्लासेस हेल्पफुल होने वाली है। ओके, तो sentences बनाते हैं। तो पहले हमारा सेंटेंस आएगा, उसके बाद आ लिटिल लॉन्गर। जैसे हम बोलते हैं कि मुझे थोड़ी देर और खेलने दो, तो थोड़ी देर और खेलने दो, let me play a little longer. जब बच्चा रात को लेट तक पढ़ता है तो मम्मी बोलते हैं बेटा अभी सो जाओ, तो बच्चे बोलते हैं मैम मम्मी मुझे और पढ़ना है, मुझे और पढ़ना है। तो सेंटेंस बनेगा mom I am to study a little longer, मुझे थोड़ी देर और पढ़ना है। देखो जो इज टू एम टू का यूज होता है ना, जब हम अपनी मर्जी से कोई काम करते हैं तो इज टू एम टू और are to का यूज करते हैं। अगर हम किसी प्रेशर में करते हैं, दबाव में करते हैं या मजबूरी में करते हैं तो हम हैव टू का यूज करते हैं। I have to study a little longer. दोनों ही सेंस में आपके sentences बिल्कुल राइट होंगे, चाहे आप इससे बनाएं चाहे आप इससे बनाएं। अब काफी सारे sentences की हम practice करेंगे ताकि हमें अ लिटिल लॉन्गर हमारे टंग पे आ जाए और हम ज्यादा से ज्यादा इसको बोल पाए और practice में ला पाए। अब हमने सेंटेंस को देखना है, कर सकते थे तो कैसे बनेगा हमारा मॉडल वर्ब, क्या आएगा? Could have. You could have, और could have के साथ हम वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, वेटेड अ लिटिल लॉन्गर। ठीक है, तुम थोड़ी देर और पढ़ सकते थे तो you could have studied a little longer. Next है, क्या हम थोड़ी देर और बात कर सकते हैं? इस टाइप के काफी सारे sentences हम यूज करते हैं। कर सकते हैं यानी कैन, और क्या से हमारा सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो can we talk a little longer, कि हम थोड़ी देर और बात कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, क्या तुम थोड़ी देर और मेरे साथ रुकना चाहोगी? मैंने आपको बताया हुआ है जिस सेंटेंस के लास्ट में आता है चाहूंगा, चाहोगे, चाहूंगी, तो वो हमारा वुड लाइक टू से बनता है। क्या तुम रुकना चाहोगी? Would you like to stay with me a little longer.
ठीक है, क्या तुम मेरे साथ थोड़ी देर बैठना चाहोगी, तो would you like to sit with me a little longer. Next है, तुम्हें थोड़ी देर और पढ़ना चाहिए था। अब चाहिए था तो शुड हैव से बनेगा हमारा सेंटेंस, यू शुड हैव, पढ़ना चाहिए था, हैव के साथ हमारी जब शुड हैव आ रहा है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होगा, studied a little longer. Next sentence है, मुझे थोड़ी देर और सोने दो। जब हम बोलते हो कोई काम करने दो तो हम कैसे बनाएंगे, let me sleep a little longer. मुझे थोड़ी देर और पढ़ाने दो, let me teach a little longer. मुझे थोड़ी देर और लिखने दो, let me write a little longer. इस तरह से काफी सारे sentences आपने यूज करने हैं और बनाना है अ लिटिल लॉन्गर से। ठीक है, जब भी आपने यूज करना हो थोड़ी देर और, तो आप थोड़ी देर के लिए आप लगाएंगे अ लिटिल लॉन्गर। अब अपने आप से आपने sentences बनाने हैं और इस स्ट्रक्चर की practice करनी है, practice ज्यादा से ज्यादा करनी है। ठीक है, कम से कम एक स्ट्रक्चर के द्वारा आप दो सेंटेंस तो अपने आप से फ्रेम करेंगे ही करेंगे। ठीक है, चलते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है फालतू में ही, फालतू में तुम ये काम करते हो, फालतू में ही तुम टीवी देखते हो, यानी कि उसका कोई काम नहीं है, कोई रीजन नहीं है, कोई कारण नहीं है, लेकिन हम कोई कारण ना बोल के अपनी डेली कन्वर्सेशन में यूज करते हैं फालतू में ही। उसको हम बनाते हैं इंग्लिश में कैसे, उसका स्ट्रक्चर होगा हमारा फॉर नो रीजन, यानी कि फालतू में ही। जब भी आपने बोलना है फालतू में ही, आप यूज करेंगे फॉर नो रीजन। ठीक है, पहले आपको कोई भी सेंटेंस हो सकता है, चाहे वो टेंस का हो या मॉडल वर्ब का हो, देन आप यूज करेंगे फॉर नो रीजन। एग्जाम्पल से अच्छे से सीखते हैं। फालतू में ही तुमने मेरा समय बर्बाद कर दिया। आप सेंटेंस क्या है, समय बर्बाद कर दिया, यानी पास्ट की बात है। You wasted my time for no reason, यानी कि फालतू में मेरा समय बर्बाद कर दिया। फालतू में ही तुमने नया फोन खरीदा। अभी तो तुम्हारे पास ये फोन है पुराने वाला, अच्छा चलता है, लेकिन तुमने फालतू में ही नया फोन खरीदा। तुमने नया फोन खरीदा यानी पास्ट की बात हो रही है यहाँ पे, तो you bought a new phone for no reason.
फालतू में ही तुम्हें वहां नहीं जाना चाहिए था, यानी कि तुम्हारा वहां पे कोई काम नहीं था, तुम्हें फालतू में वहां नहीं जाना चाहिए था। यू चाहिए था तो you should have, you should have gone there for no reason. तुमने फालतू में ही उसे डांट दिया। You scold him for no reason. तुम फालतू में ही मुझसे लड़ रहे हो। You are fighting with me for no reason. ठीक है, इस तरह से आपने यूज करना है फॉर नो रीजन का। नेक्स्ट है हमारा सेंटेंस, वह फालतू में ही परेशान हो रहा था। तो सेंटेंस कैसे बनेगा? He was getting worried for no reason, यानी फालतू में ही परेशान हो रहा था। तुम फालतू में ही टीवी देख रहे हो। You are watching TV for no reason, यानी कि कोई फायदा नहीं है टीवी देखने का। ठीक है, इस तरह से आपने यूज करना है फॉर नो रीजन और अपने आप से टेन sentences बनाने हैं, देन practice करनी है। ओके, practice कैसे करनी है? पहले माइंड में सोचना है, उसके बाद नोट डाउन करना है, देन आपने बोल बोल के practice करनी है। अगर आपको नहीं आता है तो अगर आप वैसे practice कर सकते हैं ओरली तो आप बिना लिखे भी कर सकते हैं। जो ये पंद्रह दिन की क्लासेज होंगी वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इनको मिस मत कीजिएगा। ओके, चलते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है हो सके तो, हो सके तो यार प्लीज मेरा एक काम कर देना, ऐसे बोलते हैं, तो इसके लिए हम यूज करते हैं इफ पॉसिबल, यानी हो सके तो मेरा एक काम कर देना। If possible please do me a favour, यानी मेरा एक काम कर देना। जब आपको बोलना हो हो सके तो, हो सके तो मुझे माफ कर देना, हमारा पहला सेंटेंस है। इफ पॉसिबल माफ कर देना, फॉरगिव मी, मुझे माफ कर देना। हो सके तो तुम मुझे भूल जाना, तो हो सके इसके लिए लगाएंगे हम if possible you forget me, यानी मुझे भूल जाना। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, हो सके तो तुम कभी मुझे अपना चेहरा मत दिखाना। तो if possible don't ever show me your face, अपना चेहरा मत दिखाना हो सके तो। आपने याद रखना है इफ पॉसिबल लगाना है, हो सके तो। हो सके तो तुम कभी-कभी फोन कर लेना मुझे, तो if possible you call me some time. ठीक है, इस तरह से आप काफी सारे sentences बोल सकते हैं इफ पॉसिबल से। हो सके तो तुम मुझे शाम को फोन कर लेना, यानी कि अब मैं बिजी हूं, हो सके तो तुम मुझे शाम को फोन कर लेना। If possible You call me in the evening, हो सके तो तुम मुझे शाम को फोन कर लेना। नेक्स्ट सेंटेंस है हो सके तो वहाँ अपना ख्याल रखना। हो सके तो बोलेंगे हम if possible you take care yourself there, यानी कि वहाँ अपना ख्याल रखना। इस तरह से आपने यूज करना है इफ पॉसिबल को, और आपने ढेर सारे sentences अपने आप से फेम करने हैं और बोलने हैं। अब चलते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है समय का पता ही नहीं चलता कोई काम करते वक्त, तो उसके लिए हम कौन सा स्ट्रक्चर यूज करते हैं? टाइम फ्लाइज वाइल। जब भी वाइल का यूज होगा हमेशा वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज होगा, देन हमारा ऑब्जेक्ट होगा। कई बार हम बोलते हैं समय का पता ही नहीं चलता, तुमसे बातें करते करते तो समय का पता ही नहीं चलता कि समय कब बीत गया। इस टाइप से, इस सेंस से जो भी sentences बनेंगे उसके लिए हम यूज करेंगे टाइम फ्लाइज वाइल और वर्ब की फोर्थ फॉर्म। एग्जाम्पल से सीखते हैं। पढ़ते वक्त समय का पता ही नहीं चलता। जब हम मैथ्स के क्वेश्चन निकालने लगते हैं तो समय का पता ही नहीं चलता कब समय बीत गया, तो समय का पता ही नहीं चलता, इसके लिए लगाएँगे हम टाइम फ्लाइज वाइल, क्या करते वक्त? पढ़ते वक्त, रीडिंग। hindi में कितना लेंदी सेंटेंस था और हमारा इंग्लिश में छोटा सा सेंटेंस बन गया, ठीक है। इस तरह से आपने यूज करना है टाइम फ्लाइज वाइल रीडिंग। खेलते वक्त समय का पता ही नहीं चलता, टाइम फ्लाइज वाइल प्लेइंग। तुम्हें पढ़ाते वक्त समय का पता ही नहीं चलता, time flies while teaching to you. तुम्हें पढ़ाते वक्त समय का पता ही नहीं चलता। इस तरह से आपने यूज करना है टाइम फ्लाइज वाइल का। नेक्स्ट है, तुमसे बातें करते वक्त समय का पता ही नहीं चलता, time flies while talking to you, यानी कि तुमसे बातें करते वक्त समय का पता ही नहीं चलता। नेक्स्ट है, फोन चलाते वक्त समय का पता ही नहीं चलता। जब हम फोन लेके बैठते हैं और रील को स्क्रॉल करते जाते हैं तो पता ही नहीं चलता कब दो घंटे तीन घंटे बीत गए। इसलिए ज्यादा रील्स नहीं देखना है। जो पढ़ाई वाले स्टूडेंट है वो पढ़ाई संबंधित ही वीडियो देखें, अपने टाइम को वेस्ट ना करें, ठीक है। फोन चलाते वक्त समय का पता ही नहीं चलता, टाइम फ्लाइज वाइल यूजिंग मोबाइल या ऑपरेटिंग मोबाइल भी आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, टीवी देखते वक्त समय का ध्यान ही नहीं रहता। देखो एक स्ट्रक्चर और है जो आप यूज कर सकते हैं टाइम फ्लाइज वाइल की जगह, वो है a loss track of time while, then verb की फोर्थ फॉर्म और ऑब्जेक्ट। ऐसे sentences बोलने के लिए आप ये स्ट्रक्चर का भी यूज कर सकते हैं, I lost track of time while और वर्ब की फोर्थ फॉर्म then object. दोनों में से आप किसी भी स्ट्रक्चर का यूज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो हम ये सेंटेंस बनाते हैं, टीवी देखते वक्त समय का ध्यान ही नहीं रहा। कई बार ऐसे भी बोलते हैं ना हम, तो I have lost track of time while watching TV, यानी कि टीवी देखते समय किसका ध्यान नहीं रहा, मैं समय का ध्यान ही नहीं रहा। तो आप दोनों स्ट्रक्चर को यूज कर सकते हैं अपने कंफर्टेबल जिसमें आप हो। चलते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है बेहतर होगा, अच्छा होगा, ठीक होगा, बेहतर होगा तुम यहाँ से चले जाओ, बेहतर होगा तुम हमारे बीच में ना बोलो, बेहतर होगा तुम चुप हो जाओ, इस तरीके से काफी सारे sentences हम बोलते हैं, तो उनके लिए हम यूज करते हैं हैड बेटर। अब देखो हैड आते ही आपके माइंड में आ गया होगा पास्ट में हैड का यूज होता है। पास्ट में हैड का यूज होता है, बट जब उसके साथ बेटर आ जाता है तो पास्ट में उसका यूज नहीं होता। कोई भी हमारा सब्जेक्ट होगा सबके साथ हम हैड का यूज करेंगे, then verb की फर्स्ट फॉर्म। तो हमारा स्ट्रक्चर होगा subject had better V one plus हमारा ऑब्जेक्ट। ये हमारा स्ट्रक्चर होगा ऐसे sentences बनाने के लिए। जैसे मैंने बोला बेहतर होगा तुम चुप हो जाओ, you had better keep quiet. बेहतर होगा तुम यहाँ से चले जाओ, you had better go away from here. बेहतर होगा तुम मुझसे बात ना करो, बात ना करो, इसके लिए आपने डोंट, डजेंट या डिडंट का यूज नहीं करना है या हैड नोट का यूज नहीं करना है, आपने ओनली नोट लगाना है। आगे एग्जाम्पल में हम ये सीखेंगे। पहला एग्जाम्पल है बेहतर होगा कि आप ट्रेन से जाएं। तो बेहतर होगा पहले हमें सब्जेक्ट देखना है, आप यानी यू, यू हैड बेटर, आपने जो स्ट्रक्चर है हमारा उसको फॉलो करना है, बेटर गो बाय ट्रेन, यानी कि तुम ट्रेन से जाओ। बेहतर होगा कि तुम बस से जाओ, you had better go by bus. मुझे अब निकलना चाहिए वरना मुझे देर हो जाएगी। यहाँ पर कहीं ना कहीं एडवाइस की बात होती है, लेकिन हम शुड का यूज नहीं करते हैं क्योंकि शुड का यूज जनरल एडवाइस के लिए होता है, और जब हैड बेटर होता है या तो प्रेजेंट में यूज होता है या फ्यूचर में यूज होता है, ये आपने ध्यान रखना है। मुझे अब निकलना चाहिए, I had better leave now और I will be late. मैं लेट हो जाऊंगा या मुझे लेट हो जाएगा या मुझे देर हो जाएगी। अब मुझे निकलना चाहिए वरना मुझे देर हो जाएगी। अब मेरा निकलना ठीक रहेगा, अच्छा रहेगा, वरना मुझे देर हो जाएगी। हैड बेटर का यूज वहां करते हैं जब एक काम करना होता है और अगर वो ना करेंगे तो कोई प्रॉब्लम आ जाएगी, उस टाइप से भी हम हैड बेटर का यूज करते हैं। नेक्स्ट है, बेहतर होगा कि मैं पार्टी में ना जाऊं, मुझे बहुत काम है। तो कैसे बनाएंगे? I had better, उसके बाद हम नोट का यूज करेंगे, not go to the party, go to the party. क्यों नहीं जाऊं? मुझे बहुत काम है। I have a lot of work, यानी मुझे बहुत सारे काम है। क्या उसका इस बारे में बोलना बेहतर होगा, या उसका इस बारे में बोलना ठीक होगा, या उसका इस बारे में बोलना अच्छा होगा? आप hindi में किसी भी टाइप से sentences को बोले, बनेगा आपका हैड बेटर से। क्या यानी हैड, उसका हैड ही बेटर, उसके बाद बोलना बेहतर होगा यानी कि बेटर speak अबाउट दिस, या इस बारे में अबाउट दिस मैटर भी बोल सकते हैं आप। इस तरह से आपने यूज करना है हैड बेटर का। और काफी सारे sentences अपने आप से फ्रेम करने हैं, कम से कम टेन sentences तो आपको बनाने ही बनाने हैं। कई बार हमें बोलना होता है तुम्हारी बातें तो मेरी समझ से परे है या मेरी समझ के बाहर है। इस टाइप के जो भी sentences बोले जाते हैं उसके लिए हम यूज करते हैं बियॉन्ड माई अंडरस्टैंडिंग, यानी कि मेरी समझ से बाहर है। ये जो माई है वो चेंज हो जाएगा हमारे सेंटेंस के अकॉर्डिंग। तुम्हारी समझ से बाहर है, your understanding आ जाएगा। उसकी समझ से बाहर है तो his understanding आ जाएगा। अगर कोई लड़की है तो हर अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा। ओके, ये आपने ध्यान रखना है। तुम्हारी बातें मेरी समझ से बाहर है, your talks beyond my understanding, यानी कि तुम्हारी बातें मेरी समझ से परे है। आप परे भी बोलते हैं और समझ से बाहर भी बोलते हैं। तुम्हारी परेशानी मेरी समझ से परे है, your Problem is beyond my understanding, यानी मेरी समझ में कुछ नहीं आता, तुम्हारी जो भी समस्या है मेरी समझ से बाहर है। उसकी अंग्रेजी मेरी समझ से बाहर है। जब वो अंग्रेजी में बात करता है तो मुझे कुछ समझ नहीं आता है, यानी उसकी अंग्रेजी मेरी समझ से बाहर है। His English is beyond my understanding. Understanding. उसकी हरकतें मेरी समझ से बाहर है। His actions are beyond my understanding, यानी कि उसकी जो भी हरकतें हैं वो मेरी समझ से बाहर है। इस तरह से आपने यूज करना है मेरी समझ से बाहर के लिए बियॉन्ड माय अंडरस्टैंडिंग। ठीक है, तो आपने अपने आप से sentences को बनाना है और बार-बार practice करनी है। अब चलते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की तरफ। जब हमें बोलना होता है फिर कभी, मैं फिर कभी तुमसे बात करूंगी, हम फिर कभी वहां घूमने जाएंगे। जब हम काफी बार बोलते हैं फिर कभी, उसके लिए हम यूज करते हैं सम अदर टाइम, यानी कि फिर कभी। एग्जाम्पल से सीखते हैं, मैं आपसे फिर कभी मिलूंगा। पहले हमारा कोई भी सेंटेंस हो सकता है, चाहे वो मॉडल वर्ब का हो, चाहे आपका किसी भी टेंस का हो। देन आप यूज करेंगे सम अदर टाइम। ओके, तो मैं आपसे फिर कभी मिलूंगा, I will meet you some other time. Okay, मैं तुम्हें फिर कभी देख लूंगा। जब लड़ाई हो जाती है तो बोलते ना मैं तुम्हें फिर कभी देख लूंगा। I will see you some other time, तुम्हें फिर कभी देख लूंगा। मैं वहां फिर कभी जाऊंगी। I will go there some other time. वह मुझे फिर कभी इस बारे में बताएगा। He will tell me about this some other time.
यानी कि इस बारे में फिर कभी बताएगा। इस तरह से आपने स्ट्रक्चर का यूज करना है जब आपको बोलना हो फिर कभी, सम अदर टाइम। आज की इस वीडियो में हमने कुछ छोटे-छोटे advance english structure सीखे। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो और इस वीडियो से आपको थोड़ा बहुत भी कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, क्योंकि बेल आइकन को आप प्रेस करते हैं तो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता है। और ये जो 15 दिन है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इसमें हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो हम इंग्लिश advance structure की क्लासें लाने वाले हैं। अगर आपने पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।